लाल सागर में यमन के हूती के हमलों की वज़ा से अमेरिका की अगवाई में पस्चुमी देशों को जटके पे जटके लग रहे हैं। हाल ही में जर्मनी का युदपोत हैसेन लाल सागर छोड़ कर वापस जर्मनी चला गया था। जिसे यूरोपियन यूनियन के सैन अभिहान के तहट फरवरी दो हजार चौबिस में लाल सागर में भेजा गया था। इसके बाद अमेरिका का यूएसेस ट्वाइड डी आइजन ह जटा दी है जिसकी वज़ा से अब एक एक करके पश्चिम के युदपोत लाल सागर से मैदान छोड़ कर जा रहे हैं। और मार्च के महीने में ही हूती के नेता अब्दुलमलिकल हूती ने कहा था कि इसराइल से जुड़े जहाजों को केप अफ गुड होप की और हिंद मह उनको मार गिराने के बाद हूती के हूसले और बुलंद हो गए हैं। और अब हूती ने एक बार फिर से लाल सागर में एक नहीं बलकी चार हमले करके भूचा ला दिया है। सबसे पहले उसने कमर्शल जहाज बुलकर साइकलेड्स पर एक मिसाइल से हमला किया है। खुती का कहना है कि उसका ये हमला एक दम सटीक रहा है। इसको लेकर UK Maritime and Trade Operations ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि इस हमले में जहाज को नुकसान पहुचा है लेकिन उसका चालक दल सुरक्षित है। जहाज फिलाल अगले बंदरगाह के लिए आगे बढ़ रहा है। Maritime Traffic Data के मताबिक इस जहाज पर Malta का ज्छंडा लगा हुआ था जो उत्तर की तरफ लाल सागर से होते हुए स्वेज नहर की तरफ जा रहा था। एकक्वेसिस के मताबिक ये जहाज पूर्वी भूमद्दे सागर में जहाजों के बेड़े का हिस्सा था। वहीं समले को लेका रहूती के प्रवक्ता ब्रिगेडिया जनरल याया साहरी ने कहा कि इस जहाज पर हमला इसलिए किया गया क्योंकि वो इस महीने 21 अप्रेल को उमल रश्रश इलत बंदरगाह की तरफ जा रहा था। नफ्दत लूआ बुआ लमसलحة यमनी आ अमलीया इस करए जदिए इस उखन हर्ब्या औाम्धिन फिह प्र एंप्र एंफर में इसलिए वथ्देव अीमने, इसलिए भीमने, अमल्ये को ओिया के लिए लीमने, आप्रपिए एनर इसलिए आ, आ. त. आ. इसलिए अ. इसलिए अग्र जो जो एल्मसेयर फिल्ग विल्गाध लुओात अमली तन ओर्म कर दाना प्र जार्जाव जाला इया सिवीन अप्राइखव एप्री फिल्च एल्जाद ला उल्मान. आपको बता दे कि हालिया दिनों में कमर्शल जहाजों पर हूती का ये सीधा हमला है जिसमें किसी जहाज को नुकसान पहुँचा हो इससे पहले 26 अपरेल 2024 को हूती ने पनामा के जहंडे वाले एंड्रोमेडर स्टार जहाज पर एक मिसाइल हमला किया था इसके अलावा दूसरा हमला हूती ने MSC कंपनी के MSC ओरियन कंटेनर जहाज पर किया है आपको बता दे कि इस जहाज पर पूर्तगाल का जहंडा लगा हुआ था लेकिन इसके मालिक इसराइल अरबपती ओयल याल ओफेर है बड़ी बात यह है कि MSC ओरियन कंपनी इसराइली अरबपती याल ओफेर की है और इस कंपनी के कई जहाजों पर हुटी ने मिसाइल हमले किये है मार्च 2024 में हुटी ने MSC Sky 2 पर भी एक हवाई हमला किया था और अब 29 अपरेल 2024 को हुटी ने बुलकर साइकलेट और MSC ओरियन पर हमला किया है इसके बाद हुटी ने अमेरिका के दो युदपोतों पर ड्रोन अटेक किया जिसे अमेरिकी युदपोतों ने इंटरसेप्ट करके मार गिराया अमेरिकी समुद्री प्रशासन के अनुसार हुटी ने नवंबर से अब तक इस शेतर से गुजडने वाले जहाजों पर पचास से ज्यादा हमले किये है एक जहाज को जब्त कर लिया है और दूसरों को डुबो दिया है भूती का कहना है कि जब तक इसराइल गाजा में अपने हमले बंद नहीं करता तब तक ये हमले जारी रहेंगे